My YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ। और आज वाला जो मुझे केक डिज़ाइन मिला है ना, ये क्लाइंट ने मुझे नेट से निकाल के पिक्चर दी थी। तो मैंने पहले ही सारी चीज़ें क्लियर कर दी थी कि सेम एग्जैक्टली तो नहीं मैं बना पाऊँगी, बट जितना होगा मैं इस केक को रिक्रिएट करने की पूरी कोशिश करूँगी। तो क्लाइंट ने मुझे कहा था कोई बात नहीं है, अब जैसा आपके केक्स हमें ऑलरेडी पता है आप कैसे बनाते हो, तो प्लीज़ आप अपने हिसाब से सारी चीज़ों को कस्टमाइज़ कर दीजिएगा। और मुझे पूरा एग्जैक्टली ऐसा केक नहीं चाहिए, बट जितना हो सकेगा आप इसका रिक्रिएट करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि केक पे बहुत ज़्यादा फॉन्डेंट वर्क था और उन्हें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए था। बट जो केक का डिज़ाइन है उनकी बेटी ने पसंद किया था, जो सिक्स ईयर्स की है, तो उसे ऐसा ही कुछ केक चाहिए था। तो जितना हो सकेगा हम वैसा ही रिक्रिएट करने की कोशिश भी करेंगे। तो बातें करते करते यहाँ पर जो केक है ये हम वन के जी का बना रहे हैं, टोटल क्वांटिटी इसकी वन के जी की है, जिसके लिए इस केक को हमें टॉल हाइट में बनाना है जैसा केक का डिज़ाइन है। और अभी टॉल केक्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है, तो इसलिए जो है जैसे क्लाइंट्स के ऑर्डर आते हैं हम वैसे ही करते हैं। यहाँ पर जो है केक मैंने दो बार करके स्पॉन्ज को बेक कर लिया है। सेम कंटेनर पर दो बार हमने केक स्पॉन्जेस को किया है, जैसे कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में दिखाया था कि किस तरीके से केक स्पॉन्ज में बनाती हूँ। तो प्रोसेस जो है वो एकदम सेम है। तो दोनों को अलग-अलग करके हमने दो कंटेनर में इस तरीके से बेक कर लिया ताकि इक्वल रहे केक हमारा। और जैसे डोम शेप कुछ भी नहीं, अगर आप देखते हो केक मेरे हमेशा फ्लैट्स होते हैं, तो सही मेजरमेंट और सही क्वांटिटी जो आप उसमें डाल रहे हो, और टेम्परेचर सबसे बड़ी बात होती है टेम्परेचर की, टेम्परेचर आपका सही होना चाहिए। और जैसे बार बार कंटिन्यूसली मुझे इस चीज़ के मैसेजेस आ रहे हैं, यानी कि कमेंट्स आ रहे हैं कि क्रीम आपकी मेल्ट हो जाती है, तो क्रीम से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे वीडियो डाली है, प्लीज़ आप पहले की वीडियोस में जाके देखो। क्रीम से रिलेटेड मैंने तीन जो है वहाँ पे डाली हुई है वीडियोस, और अगर आप मेरी प्लेलिस्ट में भी जाओगे तो आप इजीली वहाँ से भी जाके चेकआउट कर सकते हो कि क्रीम को किस तरीके से व्हिप्ड करना है। बहुत सिंपल तरीका है। और बेस्ट क्रीम जो है वो आपकी है ट्रोपोलाइट, ट्रॉपिकल, क्रीम बेल, रिचेस, डिलाइट, ये सारी की सारी बेस्ट एंड बेस्ट क्रीम्स है। आप इसमें से कोई भी क्रीम यूज़ कर सकते हो जो भी आपके नियर बाई मार्केट में अवेलेबल है। तो इसमें से कोई ना कोई ब्रांड डेफिनेटली आपके जो भी मार्केट शॉप है, जो बेकरी वाले वो रखते होंगे, तो इनमें से आप कोई भी क्रीम यूज़ करो, रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे आएंगे। और मैं हमेशा ट्रॉपिकल यूज़ करती हूँ। जब मैंने क्रीम वाली रेसिपी अपने वीडियो में शेयर की है ना, उसमें मैंने कौन सी क्रीम यूज़ करी है वो भी आपको दिखाई। और मैं हमेशा ही ट्रॉपिकल क्रीम यूज़ करती हूँ। और अगर बाई चांस अगर मुझे ना मिले तो मैं रिचेस भी यूज़ कर लेती हूँ, डिलाइट भी यूज़ कर लेती हूँ, क्रीम बेल भी यूज़ कर लेती हूँ। तो ये सारी क्रीम्स मैंने यूज़ करी हुई है। और कई बार ऐसा होता है कि मैं यूज़ करती हूँ अगर आउट ऑफ स्टॉक हो जो ट्रॉपिकल क्रीम है वो, लेकिन मैं ऐसे मोस्टली जो है ट्रॉपिकल क्रीम ही यूज़ करती हूँ, जो बहुत अच्छी है, स्टेबल रहती है। क्रीम को अच्छे से विप्ड करो, विप्ड करके अच्छी जगह पे रखो। डायरेक्ट जहाँ पे सनलाइट है ना वहाँ पे मत रखो, क्योंकि आप क्रीम कितनी भी स्टिफ पीक तक उसे विप्ड करोगे ना, फिर भी अगर आप उसे डायरेक्टली जहाँ पे ज़्यादा गर्मी है वहाँ पे रखोगे ना तो वो थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगती है। ये नेचुरल चीज़ है, आप इस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पाओगे। इसके लिए सिर्फ आपको प्रिकॉशंस लेनी है। प्रिकॉशंस बस ये लेनी है कि आपको उसको सही तरीके से हैंडल करना है। जैसे कि क्रीम को विप्ड करो और विप्ड करके आप फ्रिज में रखो। डीप फ्रिज में कभी भी विप्ड की हुई क्रीम नहीं रखनी है। क्रीम को हमेशा विप्ड करके नॉर्मल जो फ्रिज होती है ना, जहाँ पे हम सब्जियाँ रखते हैं, पानी रखते हैं, जिस जगह पे स्टोर, वहाँ पे आपको रखना है। किसी भी कंटेनर में आप रख सकते हो। और बहुत सारे आप जैसे वीडियोस देखते हो या फिर ये देखते हो कि ऊपर में आपने क्रीम रखी है विप्ड करने के लिए और नीचे एक बाउल में हमने आइस क्यूब्स रखे हैं और उसके ऊपर एक बर्तन रखा है, फिर हम क्रीम को विप्ड कर रहे हैं। मैं ऐसा कभी नहीं करती हूँ, मेरे चैनल पे भी अपलोड है। मैं नॉर्मल डेज़ में हमेशा अपनी baking जर्नी में कभी भी ये प्रोसेस का मैंने इस्तेमाल नहीं किया है, फिर भी मेरी क्रीम जो है वो स्टेबल रहती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है ना कि गर्मी बहुत ज़्यादा है और जहाँ पे आप काम कर रहे हो वो ज़रूरी नहीं है कि आपका एसी स्पेस हो, क्योंकि सबके पास अवेलेबल नहीं होता। मैं खुद एसी के नीचे केक्स को नहीं बनाती हूँ, तो मैं जहाँ पे काम करती हूँ हॉल पे, वहाँ पे एसी नहीं है, तो मैं बिना एसी के करती हूँ। और वहाँ पे तो एक बड़ी सी विंडो भी है जहाँ से सूरज की रोशनी तो और डायरेक्ट आती है, तो गर्मियों में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसे में मैं क्या करती हूँ ना, वहाँ पे फ्रिज है मेरी, तो वहाँ पे मैं क्या करती हूँ, जितनी क्रीम मुझे ज़रूरत है मैं उतनी निकालती हूँ, बाकी जो क्रीम है उसे मैं फ्रिज में रख देती हूँ और फिर जब मुझे ज़रूरत होती है तो मैं फ्रिज से निकाल लेती हूँ। तो ये थोड़ा बहुत आपको करना पड़ेगा और ऐसा नहीं कि क्रीम बहुत जल्दी आपकी मेल्ट हो जाएगी। केक को हमेशा कभी भी अगर आपका Order आता है, अगर सुबह आपके पास टाइम नहीं है, अगर आप हाउस वाइफ हो या फिर स्टूडेंट हो, जैसे आप अपना baking भी कर रहे हो पार्ट टाइम जॉब, और अगर आपके एग्ज़ाम्स हैं, आप पढ़ाई करते हो या फिर जॉब करते हो, तो आप केक को रात को बना के रख लो ताकि केक आपका एकदम स्टेबल रहे। और जितना वो स्टेबल रहेगा ना, चार घंटे या पाँच घंटे तक आप किसी भी केक की आइसिंग करके रखोगे ना, तो केक आपका बहुत अच्छे से स्टेबल रहेगा। क्रीम एकदम अच्छे से फिक्स रहती है, केक की जो लेयर्स है वो उसमें एकदम अच्छा सा मॉइस्चर रहता है और वो खाने में भी अच्छा लगता है और क्रीम के साथ एकदम अच्छी तरह वो फिक्स हो जाता है। तो इसीलिए आप केक को हमेशा पहले से करके रखो आइसिंग, उसके बाद आप एक घंटा उसे बाहर भी रखोगे ना तो क्रीम आपकी सॉफ्ट नहीं होने वाली, क्योंकि क्रीम एकदम अच्छे से स्टेबल हो गई है। और लेयरिंग मैं किस तरीके से करती हूँ ये भी मैंने पहले की भी वीडियोस में दिखाया है, अच्छे से एक्सप्लेन किया, और अभी की जो रिसेंट है इसमें भी मैं आपको हमेशा बराबर सारी चीज़ें दिखाती हूँ। तो लेयरिंग जो है एकदम आपको पूरी लेयर्स जो है अच्छे से करनी है।
अच्छे से तभी होगी जब कटिंग आपकी एकदम अच्छे से होगी। ऐसी नहीं कि कोई लेयर आपने बहुत मोटी कट कर ली, कोई आपने छोटी कट कर ली, यानी कि पतली कट कर ली, कोई टेढ़ी मेढ़ी सी कट होगी। एकदम इक्वल तरीके से करो, आराम से करो। अगर ब्रेड नाइफ़ के साथ नहीं होता तो थोड़ा सा कट मार्क लगा के ना नाइफ़ के साथ आप थ्रेड के साथ भी कर सकते हो। लेकिन थ्रेड के साथ मुझे थोड़ा लेज़ी प्रोसेस लगता है तो मैं कभी नहीं करती हूँ। बट आप में से जो भी व्यूअर कंफर्टेबल हैं, आप लोग जो करते हो तो आप लोग कर सकते हो। और ब्रेड नाइफ़ के साथ मुझे ज़्यादा इजी रहता है और इक्वल लेयर्स भी कट होती है। तो आराम से आप इसके साथ करो, इक्वल लेयर्स होगी। और अब जैसे आप स्टार्टिंग में हो ना तो पाइपिंग बैग में डाल के क्रीम को अच्छे से आउटर सरफेस पे लगाओ। मैं तो डायरेक्ट लगा देती हूँ पैलेट नाइफ़ के साथ, बट आप जो है पाइपिंग बैग में डाल के लगाओ और बड़े वाले स्क्रैपर का इस्तेमाल करो ताकि आपकी एजेस जो है वो अच्छे से क्लीन हो, ज़्यादा मेहनत ना आपको करनी पड़े, इवन आपको शार्प एजेस मिले और कोई भी ब्रेड क्रम्स ना दिखे। तो ये चीज़ें थोड़ी सी प्रैक्टिस में होती है। और सबसे बड़ी बात टर्न टेबल, टर्न टेबल आप अच्छी क्वालिटी का ख़रीदो। और ये जो एक प्लास्टिक वाला टर्न टेबल आता है जो मेरे पास भी है, वो टू फिफ्टी रुपीज़ या टू हंड्रेड में हमें मिल जाता है, लेकिन वो उतना सक्सेसफुल नहीं है क्योंकि वो रोटेट नहीं हो पाता है अच्छे से स्मूथली। मेरा जो टर्न टेबल है, इस टाइप के जो टर्न टेबल्स है ना, ये सारे बहुत ईजिली जो है वो रोटेट हो जाते हैं। तो इससे क्या है ना, केक को आपको घुमाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी मैं और कोशिश करती हूँ कि जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स है वो मैं आपके साथ हर एक वीडियो में शेयर कर पाऊँ, और जितनी कोशिश होगी वो मैं सारी चीज़ें आप सबके साथ आगे आगे जितने जैसे ऑर्डर्स आते जाएंगे जिस तरीके से वो मैं शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगी। और ये मेरे पहले का केक है, जब बारिश स्टार्ट नहीं हुई थी, अभी फिर से स्टार्ट हो गई है बारिश यहाँ पे, तो जब बारिश स्टार्ट नहीं हुई थी ना, ये उस दिन का केक है, तो मैं इसे अब आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरीके से रिकॉर्डिंग्स भी रहती हैं और रिसेंट्स कई बार रिसेंट केक के ऑर्डर आप सबके साथ पहले शेयर कर देती हूँ या फिर कई बार बाद में करती हूँ, बट सारे केक्स के जो भी ऑर्डर्स आते हैं वो मैं जैसे शेयर करती हूँ वैसे ही करूँगी। तो एकदम अच्छे से साइड वाली एजेस को भी क्लीन कर लेंगे हम। फ्लेवर आज वाले केक का हमने ऑरेंज रखा था, वन के जी का हमारा केक था। फॉन्डेंट डेकोरेशन है यहाँ पे, सेमी फॉन्डेंट। और यहाँ पे ये जो आइसिंग वाला पार्ट है ना, ये मैं सुबह कर रही हूँ। और इस केक को करने के बाद मैं रख दूँगी फ्रिज में आराम से। उसके बाद जब क्लाइंट आएंगे ना, आधे घंटे पहले हम केक को डेकोरेट करेंगे, क्योंकि सारी चीज़ें हो चुकी हैं। जो डेकोरेशन पार्ट है वो हम पैक करने के पहले आधे घंटे पहले करेंगे क्लाइंट के आने से, और उसे केक को पैक करके फिर हम क्लाइंट को दे देंगे। सेल्फ पिकअप केक है ये हमारा, आ, कोई भी डिलीवरी चार्जेस इसके नहीं है। और पूरी डेकोरेशन के साथ जो प्राइस है, जब मैं आपको ओवरऑल लुक दिखाऊंगी तो वो मैं आपको डेफिनेटली बता दूंगी। बाकी आपके जो भी कमेंट्स में जो भी डाउट्स होते हैं कमेंट्स में पूछा करिए, जितनी कोशिश होगी और जितनी कोशिश होती है मुझसे मैं वीडियो के थ्रू भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ।
तो बाकी सारी चीज़ें आप सबके साथ हैं। जैसे जैसे आपके जो भी डाउट्स होंगे वो मैं क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगी आगे, और आगे ये भी कोशिश करूँगी कि और अच्छे अच्छे डिज़ाइंस मुझे मिले Order में, ताकि मैं आप सबके साथ शेयर कर पाऊँ। क्योंकि हर बार कुछ ना कुछ यूनिक मिलता है तो हम बेकर्स को बेकर्स को भी अच्छा लगता है कि वो सारे केक डिज़ाइंस आप सबके साथ शेयर करें जो नए नए हमें अच्छे अच्छे यूनिक से मिले बनाने के लिए, ताकि आप सबको भी अच्छा लगे देख के और कुछ ना कुछ सीखने का भी मौका मिले। क्योंकि यही तो होता है ना केक्स के Order लेने पे कि नए नए डिज़ाइंस मिले और नए नए डिज़ाइंस को हम रिक्रिएट कर पाएँ। तो बस इस तरीके से आइसिंग पूरी हमने की है, साइड वाली एजेस को भी अच्छे से क्लीन किया, टॉप वाली सरफेस को भी हमने अच्छे से कर दिया है क्लीन, और इसे हम रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए और शाम को करेंगे अब डेकोरेशन। का टाइम आ गया और अब हम करेंगे डेकोरेशन। फॉन्डेंट वर्क सारा मैंने बना के रख लिया था जो बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे कुछ हमें इस तरीके का ना ये डिज़ाइन बनाना था, तो सिंपल है, ग्रीन कलर का फॉन्डेंट लिया और जिग सा इस तरीके से मैंने जो डिटेलिंग नाइफ़ होती है उसके साथ इसकी कटिंग कर ली, जो ये बहुत सिंपल है। आप यहाँ पे जितनी डेकोरेशन मैंने करी है ना फॉन्डेंट की, वो सारी सिंपल है, तो बहुत ज़्यादा नहीं। लेकिन जब मैंने इस केक को देखा था ना तो ट्रस्ट में मुझे लगा था पता नहीं कर पाऊँगी कि नहीं, लेकिन जब मैंने इसे अपने तरीके से अपने हिसाब से बनाया ना तो काफ़ी अच्छा लगा और एकदम डिफरेंट मेरे स्टाइल का ये केक बना है। तो पूरे केक के बॉर्डर्स पे इस तरीके लगा देंगे, बैक साइड पे जो है वहाँ पर भी हम लगा देंगे। थोड़ा सा कम हो गया था तो मैंने शॉर्टेज हो गई थी, यानी कि ग्रीन वाले फॉन्डेंट की कटिंग की, तो मैंने अब तब तक अपनी मम्मी को बोल दिया था कि आप फॉन्डेंट को कट कर दो इस साइड से ताकि हम बैक साइड पे भी लगा पाएँ। तो बैक साइड पे हम बाद में लगा लेंगे, पहले बाकी की जो डेकोरेशन है वो कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसे अच्छे से लगाना है और जैसे अगर आप देख रहे हो, आप बोलते हो ना मैम फॉन्डेंट को कैसे लगाना है एडिबल ग्लू के साथ, तो यहाँ पे देख लो मेरा केक एकदम ठंडा है। सुबह मैंने इसे बनाया, छः सात घंटे से ज़्यादा फ्रिज में था और उसके बाद इसे चिपकाने के लिए मुझे कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ी। ये जो क्लाउड्स मैं लगा रही हूँ, जो यहाँ पे ये मैंने ग्रीन कलर का ये ग्रास टाइप का बनाया है, रोड टाइप का, तो यहाँ पर जो है ना इसे कुछ भी फिक्स करने के लिए मुझे कोई भी एडिबल ग्लू या पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी। क्रीम ही एक अच्छी बाइंडिंग है, क्रीम के ऊपर लगाएंगे ये ऑटोमेटिक खुद ब खुद चिपक जाएगी, स्लिप नहीं होगी। स्टार कटर के साथ मैंने स्टार्स कट कर लिए थे कलरफुल। तो ये जो स्टार कटर्स हैं, क्लाउड कटर्स हैं, फ्लावर कटर्स हैं, ये सबके फॉन्डेंट में कटर्स आते हैं। आप मार्केट में जाओ, ऑनलाइन में भी अगर आपको परचेज़ नहीं करना, आप ऑनलाइन से भी सर्च करके देख सकते हो कि क्या-क्या प्रोडक्ट्स आते हैं, क्या-क्या चीज़ों के फॉन्डेंट से रिलेटेड कटिंग के मोल्ड्स, बहुत सारे वेराइटीज़ हैं। इतने वेराइटीज़ है, आपको हर एक चीज़ की वैरायटी मिल जाएगी। अगर एक छोटा सा वो भी बनाना है ना तो उसका भी एक मोल्ड है, आप वो भी ले सकते हो। बट बहुत सारी चीज़ें हैं जो अगर आप हाथ के साथ बनाओगे ना तो वो आपकी प्रैक्टिस और आपका एक्सपीरियंस कुछ अलग ही लेवल का होता है। तो इसीलिए बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बहुत सारे फॉन्डेंट से आप ले सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि आप कोई भी चीज़ जो है वो बना नहीं सकते हो फॉन्डेंट के साथ।
तो यहाँ पे ये सिंपल सा मैंने ये डिज़ाइन बनाया है कार्टून का। इस तरीके के कार्टून्स बने थे ब्लू कलर का फॉन्डेंट यूज़ करके और इसे चिपकाने के लिए मैंने कुछ भी नहीं एडिबल ग्लू ली थी। बीच में एक स्टिक लगाई थी और इस तरीके से लंबी लंबी स्ट्रिप्स में इसे मैंने कट करके ना ये बॉक्सेस वाले डिज़ाइन बना लिए थे मार्क करके। ऐसे ये सारे कार्टून्स मैंने बनाए हैं जो सारे मैं ऊपर टॉप वाली सरफेस पे लगाते जा रही हूँ। बहुत सिंपल है और आइज़ जैसे बनानी है ब्लैक एंड वाइट गोल छोटे छोटे से सर्कल करके हमने कट कर लिया और ये लगा लिया। और यहाँ पे जो ये हम ग्रास बना रहे हैं ना, जो फ्लावर कटर आता है, फ्लावर कटर के साथ ही पहले फ्लावर कट कर लिया और बीच में से डिटेलिंग नाइफ के साथ दोनों को हाफ हाफ पार्ट में मैंने कट कर लिया। तो ये फ्लावर इस तरीके से बन गए। इसमें जितनी डेकोरेशन है बहुत सिंपल है, बट ये है आपको फिनिशिंग के साथ करनी भी है और फिनिशिंग के साथ केक को डेकोरेशन भी करनी है, तभी आपका केक और ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे जो क्लाउड्स है, सारी चीज़ें, ये सब चीज़ें मैंने हाथ से बनाई, ये कलरफुल था। इसे साइड में हमने फिक्स करने के लिए साइड पे लगा ली टूथपिक इस तरीके से, और इसे यहाँ पे लगा देंगे हम साइड पे। एक तो ये क्रीम के साथ भी चिपका रहेगा, दूसरा इसमें मैंने टूथपिक लगाई है उसके साथ भी चिपका रहेगा। तो ये एकदम भी करने वाला नहीं है, इसीलिए जो है फॉन्डेंट की डेकोरेशन यहाँ पे एकदम हमारी ये सारी चीज़ें करने के बाद कंप्लीट हो जाएगी। कोई स्प्रिंकल हमें कुछ भी नहीं लगाना है यहाँ पे, जितनी डेकोरेशन है ये फॉन्डेंट की बस इतनी लगानी। तो अच्छे से इसे भी कर लिया है फिक्स। और यहाँ पे जो नाम है ना, आज बिल्कुल थोड़े अलग तरीके से हम लिखेंगे, हमें क्लाइंट ने बोला था तो वैसे ही हम यहाँ पे लिखेंगे। और ये जो वन के जी का केक है, इसे हम चाहते तो सर्कल में भी बना सकते थे, यानी कि स्क्वायर वाला जो छोटा वाला मेरे पास केक बोर्ड है एट इंच का जो मैं यूज़ करती हूँ, उस पर भी बना सकते थे। बट ये जो नाम की कस्टमाइजेशन है ना, ये हमें करनी थी, इसलिए मैंने यहाँ पे ये ब्लैक कलर का ये केक बोर्ड बड़ा वाला यूज़ किया है टेन इंच का। तो इसे जो है ना स्टैंडिंग नाम इसलिए हमने इस तरीके से लिखा है। इसके पीछे ना हमने छोटे छोटे फॉन्डेंट के गोल सर्कल बॉल्स बना लिए थे, उसकी सपोर्ट से उसे अच्छे से फिक्स किया। और यहाँ पे ये जो स्टैंडिंग नेम है ना फ्रंट पे, इसे हमने इस तरीके से लगा दिया। तो ये हमारी पूरी ओवरऑल लुक जो है ये बनके कंप्लीट है। और इस केक का जो प्राइस था वन के जी का केक था, ये पूरी डेकोरेशन थी सेमी फॉन्डेंट केक के साथ, सेल्फ पिकअप केक था। तो ज़्यादा नहीं, इस केक का जो प्राइस था ये मैंने ट्वेल्व हंड्रेड लिया है। आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा कम जैसा है वैसा चार्ज कर सकते हो। बाकी आई होप कि आज की केक वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ढेर सारे कमेंट्स करिएगा और ऐसे ही मोटिवेट करते जाइएगा। तो पूरी कोशिश करूँगी आगे और अच्छे अच्छे नए नए केक के डिज़ाइन भी लेके आऊँ आप सबके लिए, और ऐसे ही बस मोटिवेट करते जाइएगा। Thanks for watching.